देश की आज़ादी वाले दिन यानी कि आगामी 15 अगस्त को दुनिया के सबसे ऊंचे रेल पुल के ऊपर से निरंतर ट्रेन जो है वो Reasi रेलवे स्टेशन से होती हुई baramula पहुंचेगी। अब इसके ऊपर लगातार जो ट्रायल रन थे वो सफल रहे हैं। अब ये सरकार जो है वो फैसला ले रही है, भारतीय रेलवे ये फैसला ले रही है कि आगामी 15 अगस्त को जो है वो आम लोगों के लिए ये से ट्रेन जो है वो चलना शुरू हो जाए और इसके ऊपर जो है वो तैयारियां लगातार की जा रही हैं। हालांकि इसके ऊपर आधिकारिक पुष्टि जो है वो नहीं की गई है, लेकिन तैयारियों को देख करके यही कयास लगाए जा रहे हैं कि अब आगामी 15 अगस्त को जो है वो ये सेवाएं लगातार जो है मिलने जा रही है। Reasi रेलवे स्टेशन से baramula के बीच यानी कि Reasi से कश्मीर घाटी तक का जो सफर, जो श्रद्धालु माता वैष्णो देवी जी के दरबार पर आते थे वो जो संजोए हुए थे, अब उनका कहीं ना कहीं सपना जो है वो पूरा होने जा रहा है। अब लगातार व्यापारी वर्ग को भी जो है वो कहीं ना कहीं मुनाफा वृद्धि जो है वो अब जरूर देखने को मिलेगी। अधिकतम श्रद्धालु जो माता वैष्णो देवी जी के दरबार पर पहले आया करते थे, अब वह श्रद्धालु जो है वो आराम से ट्रेन में सफर करके नजदीकी Reasi रेलवे स्टेशन पहुंच करके जो है वो कश्मीर घाटी की सुंदरता को अपने आंखों से जो है वो क्या निहार सकते हैं, तस्वीरें फोन में ले सकते हैं। ये तस्वीरें आप देख सकते हैं, अभी भी जो है वो ट्रायल रन लगातार चल रहे हैं। ये इंजन जो है इलेक्ट्रिक इंजन लगातार जो है वो दौड़ रहा है, ट्रायल रन कर रहा है। ये देख करके कयास लगाए जा रहे हैं कि आगामी कुछ दिनों के बाद यानी कि 15 अगस्त तक जो है वो ट्रेन यहाँ पर चल सकती है। और फिलहाल यहाँ पर 500 से अधिक गाड़ियां लगाने को लेकर के पार्किंग तैयार की जा रही है, यानी कि केंद्र सरकार से जो है वो यहाँ पर मंत्री यहाँ पर जरूर पहुंचेंगे। और ये भी अनुमान लगाया जा रहा है, आसार ये लग रहे हैं कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है वो खुद इसको जो है वो इस प्रोजेक्ट को हरी झंडी दिखा सकते हैं। उधमपुर srinagar baramula रेल लिंक ये परियोजना है और ये 17 किलोमीटर परियोजना जो है वो कुल बची हुई है। तब जाकर के जो है कश्मीर से कन्याकुमारी की कनेक्टिविटी जो है पूर्ण रूप से जुड़ जाएगी। हालांकि अभी जो है वो 17 किलोमीटर बाकी है। Reasi रेलवे स्टेशन से baramula के बीच का जो सफर है अब ट्रेन के जरिए जो है वो वो जो है वो यात्री कर सकते हैं। जो यात्री सपना संजो करके रखे हुए थे कि माता वैष्णो देवी जी के दर्शन करने के बाद हम कश्मीर घाटी की सैर जो है वो ट्रेन से करेंगे, अब उन श्रद्धालुओं का जो सपना जो है वो जल्द पूरा होने जा रहा है। नजदीकी Reasi रेलवे स्टेशन पहुंच करके वह कश्मीर घाटी की सैर जो है वो जल्द ही कर सकते हैं। News18 नेटवर्क के लिए करणदीप सिंह।